Hello dear students, welcome to the channel Patel Science Academy. Dear students, in today's lecture uh, you are going to learn about the working mechanism of the heart. हमारा heart जो है कैसे फंक्शन करता है, कैसे वर्क करता है, आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे। And to understand it dear students, you have to first understand the cardiac cycle. What is cardiac cycle? Cardiac cycle किसको बोलते हैं, सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा अगर हम हमारे heart के फंक्शन को समझना चाहते हैं। तो dear student, let's start the topic. Cardiac function को समझने के लिए, cardiac cycle को समझने के लिए ये समझना होना होगा होना ज़रूरी है कि हमारा जो heart एक्चुअली कौन से टाइप के फंक्शन करता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ह्यूमन heart ये जो है हमारा जो ह्यूमन heart है एक्चुअली ये दो टाइप के फंक्शन करता है। एक करता है कॉन्ट्रैक्शन और दूसरा करता है रिलैक्सेशन। यानी हमारा heart जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, सुकड़ता है, श्रिंक होता है और उसके बाद जो है रिलैक्स होता है, एक्सपांड होता है, यानी फूलता है। यानी ये दो काम जो है अपना heart जो है करते रहता है। तो ह्यूमन heart ऑल्टरनेटली कॉन्ट्रैक्ट, ये ये दोनों प्रोसेस यानी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, यानी ये सुकड़ना और फूलना, ये जो है एक के बाद एक होते रहता है। तो ऑल्टरनेट जो कॉन्ट्रैक्शन है, कॉन्ट्रैक्शन होना यानी दिल का सुकड़ना, इसको साइंस में बोलते हैं सिस्टॉल होना, और रिलैक्स होना, सिस्टॉल के बाद जो है रिलैक्सेशन होगा तो रिलैक्स रिलैक्स होने को बोलते हैं डायस्टॉल होना। तो डियर स्टूडेंट्स, अपना जो heart है वो सिस्टॉल करता है यानी सुकड़ता है और डायस्टॉल करता है यानी फिर से वापस रिलैक्स हो जाता है, फूल जाता है। तो ये दो टॉपिक आपको याद रखना पड़ेगा कि अपना heart जो है सिस्टॉल करता है और डायस्टॉल करता है। तो cardiac cycle किसको बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स? एक बार कम्प्लीटली सिस्टॉल और उसके बाद एक बार कंप्लीट डायस्टॉल, यानी दिल एक बार कम्प्लीटली सिस्टॉल हो गया और उसके बाद डायस्टॉल हो गया, यानी एक बार सुकड़ गया और एक बार फैल गया, तो समझ लो एक cardiac cycle कंप्लीट हो गया। और एक cardiac cycle कंप्लीट करने के लिए पूरी डिटेल आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो atria ventricles, atria and ventricles contract alternately. अब एट्रिया और वेंट्रिकल्स क्या है आपको पता है। एट्रिया जो है ये heart का ऊपर वाला पार्ट है, सुपीरियर पार्ट, जिसके दो चैम्बर है, और वेंट्रिकल जो है ये नीचे वाला बड़ा वाला पार्ट है, इसके भी दो चैम्बर है। इस तरह से चार चैम्बर है, दो एट्रिया के, दो वेंट्रिकल के। तो ये एट्रिया पहले कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसके बाद वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, और फिर एट्रिया एक्सपांड होता है, उसके बाद वेंट्रिकल एक्सपांड होता है। तो इसका मतलब cardiac cycle ऑल्टरनेटली चलते रहता है, यानी cardiac cycle में सिस्टॉल और डायस्टॉल अल्टरनेटली चलता रहता है, क्योंकि एट्रिया और वेंट्रिकल ऑल्टरनेटली कॉन्ट्रैक्ट होते रहते हैं। कंसेक्यूटिव सिस्टॉल एंड डायस्टॉल, एक के बाद एक सिस्टॉल और diastole, it continues constitute a single heart beat और cardiac cycle. तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हमारा जो heart का है उसकी बीट यानी cardiac cycle, यानी दिल की धड़कन को cardiac cycle बोलते हैं। और cardiac cycle को के अंदर क्या क्या आता है, एक बार सिस्टॉल होना और उसके बाद दिल का डायस्टॉल हो जाना, यानी सिस्टॉल और डायस्टॉल एक बार जब कंप्लीट ये साइकिल हो जाता है, यानी एक बार पूरी तरह से दिल सिस्टॉल हो जाता है उसके बाद डायस्टॉल हो जाता है, तो इसको बोलते हैं दिल का एक बार बीट होना, यानी heart beat करना, यानी cardiac cycle. Okay dear students, तो इसी को बोलते हैं cardiac cycle. अब चलते हैं आगे की तरफ और देखते हैं एक और पॉइंट। अब हमारी ये ये डिटेल हम देखते हैं कि इट इज़ कंप्लीटेड, यानी cardiac cycle यानी heart beat जो है वो कंप्लीट होती है कितने सेकंड में, 0.1 सेकंड, 0.8 सेकंड में। ओके डियर स्टूडेंट, 0.8 सेकंड में यानी एक सेकंड से भी कम टाइम में एक बार cardiac cycle कंप्लीट हो जाता है, यानी हमारा heart एक बार कॉन्ट्रैक्ट होता है और एक बार रिलैक्स हो जाता है 0.8 सेकंड में। ओके, तो ऑन एन एवरेज अगर, अ, 0.8 सेकंड में यानी एक सेकंड से भी कम टाइम में अगर एक बार cardiac cycle कंप्लीट हो रहा है तो आपको मालूम है एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, 60 सेकंड होते हैं, और अगर एक मिनट एक सेकंड से कम समय में एक बार cardiac cycle हो रहा है तो जाहिर सी बात है 60 से ज़्यादा बार अपना एक मिनट में दिल जो है वो बीट करेगा। तो वो कितनी बार बीट करता है, 72 टाइम्स बीट करता है एक मिनट में अपना heart, एक अडल्ट जो रेस्टिंग स्टेज में होता है तब। यानी हम जब रेस्टिंग स्टेज में होते हैं तो हमारा जो heart है वो cardiac cycle कंप्लीट करता है 72 टाइम्स, यानी वो बीट करता है, धड़कता है। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो cardiac cycle आपके समझ में आ गया होगा। इसकी मेडिकल डिटेल आपको बताता हूँ कैसे। ये देखिए, इस डायग्राम में हम देख सकते हैं। ये सबसे पहले आपको जो दिख रहा है ए एस, ए एस का मीनिंग क्या है, ए यानी एट्रिया, यानी heart का ऊपर वाला पार्ट जिसके दो पार्ट है, राइट और लेफ्ट, और एस यानी सिस्टॉल, सिस्टॉल यानी कॉन्ट्रैक्ट हो जाना, जो अभी मैंने आपको समझाया है। ये है वी एस यानी वेंट्रिकल सिस्टॉल, वेंट्रिकल यानी नीचे वाला पार्ट, दिल का इंफीरियर वाला पार्ट जो बड़ा पार्ट है जिसके राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल होते हैं, और एस यानी सिस्टॉल, यानी ए एस मीन्स एट्रिया का सिस्टॉल होना, वी एस मीन्स वेंट्रिकल का सिस्टॉल होना। अब ए डी का मीनिंग आपको खुद ब खुद समझ गया होगा, ए यानी एट्रिया और डी यानी डायस्टॉल, डायस्टॉल यानी वापस से फुल जाना या डायस्टॉल हो जाना यानी एक्सपांड हो जाना और रिलैक्स हो जाना, और वी डी यानी वेंट्रिकल का डायस्टॉल। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, हमने देखा ए एस का मीनिंग है atrial, atrial systole, V S का मीनिंग है वेंट्रिकल सिस्टॉल, ए डी का मीनिंग है एट्रियल डायस्टॉल, वी डी का मीनिंग है ventricle diastole. Okay dear students, तो यहाँ चलिए देखते हैं, अगर हमने ग्राफ बनाया है तो ये, ओके जस्ट अ मिनट, अगर हमने ग्राफ बनाया है यहाँ पे हम तो, तो ग्राफ को दो एक्सेस पे क्या देखेंगे, एक एक्सेस पे देखेंगे टाइम सेकंड में और दूसरे एक्सेस पे हम देखेंगे कि इधर क्या मूवमेंट हो रही है। ओके, तो टाइम के हिसाब से हम देखेंगे कि हमारा heart कैसे सिस्टॉल और डायस्टॉल करता है। चलिए सबसे पहले देखते हैं 0.8 सेकंड, इतना टाइम कैसे लगता है, यानी एक cardiac cycle कंप्लीट करने के लिए एक सेकंड से कम 0.8 सेकंड, एक सेकंड से कम यानी 0.8 सेकंड कैसे लगता है। तो पहले ए एस का देख लेते हैं। ए एस को लगता है 0.1 सेकंड काम टाइम। ओके डियर स्टूडेंट, यानी हमारा जो एट्रिया है, एट्रिया यानी ऊपर का जो पार्ट है दिल का, उसको सिस्टॉल होने के लिए, ए एस होने के लिए एक से 0.1 सेकंड लगता है टाइम। ओके, और उसके बाद वेंट्रिकल जो है, वेंट्रिकल उसको सिस्टॉल होने के लिए 0.3 सेकंड इतना टाइम लगता है। तो ये सिस्टॉल होने के लिए कितना टाइम लग गया, इसको 0.3 सेकंड और इसको 0.1 सेकंड, यानी 0.4 सेकंड टाइम पूरे दिल को सिस्टॉल होने के लिए लग गया। और बचा हुआ जो टाइम है यानी जॉइंट डिस्टॉ डायस्टॉल, तो जॉइंट डिस्टॉल में क्या, डायस्टॉल में क्या आ गया, एट्रिया का डायस्टॉल होना और वेंट्रिकल का डायस्टॉल होना। तो एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों को डायस्टॉल होने के लिए 0.4 सेकंड इतना टाइम लगता है। तो 0.4 सेकंड डायस्टॉल होने के लिए लगता है, 0.4 सेकंड सिस्टॉल होने के लिए लगता है, 0.4 प्लस 0.4 यानी 0.8 सेकंड इतना टाइम जो है एक बार दिल के सिस्टॉल होने को और एक बार दिल के डायस्टॉल होने को चाहिए। इसलिए एक दिल की धड़कन यानी एक heart beat यानी एक cardiac cycle 0.8 सेकंड में कंप्लीट होता है। ओके डियर स्टूडेंट, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक हमारी लिस्ट में जो है वो है एट्रिया का सिस्टॉल होना। वो अभी मैंने डियर स्टूडेंट ये सब आपको डायग्रामेटिकली सब समझा दिया हो, कैसे कैसे टाइम लगता है, कितना टाइम लगता है, वेंट्रिकल का डायस्टॉल होना, वेंट्रिकल का सिस्टॉल होना, फिर वेंट्रिकल का डायस्टॉल होना, ये सब मैंने आपको अभी बता दिया हो डायग्रामेटिकली। ओके, चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। Cardiac cycle में ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। एक बार फिर से एक छोटी सी यहाँ पर एक पॉइंट देख लेते हैं कि ये क्या है। यहाँ पर जो दिख रहा है आपको ये है cardiac output, ये सबसे लास्ट में जो आपको दिख रहा है। चलिए मैं बताता हूँ इसको आपको, ये cardiac output का मीनिंग यहाँ पर क्या है, cardiac output कितना है और क्या है। Actually it is the volume of the blood pump per minute, pump out per minute. एक मिनट में हमारा दिल कितना ब्लड को जो है पंप कर रहा है, कितना ब्लड जो है दिल से बाहर निकल रहा है पंप होकर। For normal adult human being it is calculated as follows. एक नॉर्मल इंसान के लिए कितना है वो, ये सा-, अ, 5 लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो कैसे है, ये सी ओ है cardiac output. ये सी ओ cardiac output कैसे निकालते हैं हम, एस वी को मल्टीप्लाई करना है एच आर से। अब एस वी क्या है, एस वी है हमारा stroke volume. Stroke volume कितना होता है, 70 मिली लीटर यानी 70 मिली लीटर अप्रॉक्सीमेटली। वो किसको बोलते हैं, total volume of the blood pump during the one ventricular systole. जब अपना दिल का वेंट्रिकल एक पूरी तरह से सिस्टोल हो जाता है तो उस टाइम पर, ए, उस टाइम पर कितना ब्लड उसने पंप किया, तो वो कितना ब्लड पंप किया करता है, 70 एम एल। तो इसको क्या बोलते हैं अपने बॉडी का stroke volume, stroke volume यानी एस वी। तो एस वी कितना आ गया, 70 एम एल, यानी 70 एम एल है एक इंसान का, नॉर्मल इंसान का एस वी। अब एच आर क्या है, एच आर है, अ, इसको बोलते हैं heart rate. Heart rate मैंने आपको पहले ही बता दिया, वो आता है एक heart rate complete करने के लिए, यानी एक दिल की धड़कन यानी heart beat यानी heart cardiac cycle complete करने के लिए 0.8 सेकंड इतना टाइम लगता है। और एक मिनट में हमारा दिल कितनी बार से आ, जो है heart beat करता है? 72 टाइम। तो heart rate कितना है अपना? 72 एक मिनट का। और एस वी यानी stroke volume कितना है? 70 एम एल। एक मिनट में 70 एम एल कॉन्ट्रैक्ट होता है, वेंट्रिकल के सिस्टोल होने से ब्लड बाहर निकलता है, पंप होता है और एक मिनट में बहत्तर बार cardiac cycle होता है। तो cardiac output कैसे निकालते हैं अपन? Cardiac output का फार्मूला है आपके सामने, ये दिख रहा है आपको। Cardiac output C O is equal to S V यानी stroke volume into H R यानी heart rate. Stroke volume है सत्तर एम एल और heart rate है बहत्तर टाइम। तो seventy into seventy two is equal to four five zero four zero M L per minute, यानी पाँच लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा इतना हमारे बॉडी का cardiac output है। यानी एक मिनट में हमारा दिल जो है पाँच लीटर से ज़्यादा ब्लड को पंप करके ब्लड पूरे बॉडी में सर्कुलेट कर देता है। तो ये है cardiac output. Okay dear students, तो ये आपको भी सम, आपको समझ में आ गया होगा, I hope so. चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और आप देखते हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट इस टॉपिक का, that is blood vessels. यानी blood vessels किसको बोलते हैं, यानी ब्लड की वेसल्स यानी खून की ब्लड की जो ट्यूब्स होती है, नालियाँ जो होती है, जैसे पाइप जैसे बोलते हैं, पाइप में जैसे पानी जाता है एक जगह से दूसरी जगह, ऐसी अपने heart में से ब्लड एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है तो उसके लिए vessels चाहिए, यानी ट्यूब चाहिए पाइप के जैसे। ओके, तो उसको blood vessels बोलते हैं। तो three types of main blood vessels हमारे बॉडी में हैं जो सर्कुलेशन करते हैं। कौन से कौन से है? एक है आर्टरी, एक है वेन और एक है capillaries. ये तीन टाइप है, याद रखिए, आर्टरी, वेन और capillaries. चलिए देखते हैं आर्टरी की डिटेल। arteries कौन से blood vessels को बोलते हैं। चलिए आर्टरी की डिटेल में हम जाने से पहले ज़रा मैं इसको डायग्रामेटिकली भी आपको समझाता हूँ। बहुत ईजी है और बहुत इंटरेस्टिंग है, ये सब पॉइंट आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। देखिए आर्टरी और वेंस की डायग्राम यहाँ पर ये दी हुई है, इसको मैं समझाता हूँ आपको पूरी डिटेल में। चलिए देखते हैं सबसे पहले आर्टरी की डिटेल। तो आर्टरी के कुछ पॉइंट देख लेते हैं। आर्टरी किसको बोलते हैं? ये तीन में से आर्टरी क्या है? These blood vessels carry the blood from heart from the heart to the various part or the organs of the body and they are branched into arterioles and further into the capillaries. तो डियर स्टूडेंट्स, arteries क्या है? ये ऐसी blood vessels है जो ब्लड को ले जाती है। कहाँ से ले जाती है? It carries the blood. कहाँ से लेके जाती है? दिल से, heart से लेकर जाती है तो बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स में, यानी ये heart से स्टार्ट होती है और बॉडी के ऑर्गन पर एंड होती है जाके। तो दिल में से, heart में से जो ट्यूब्स निकल रही है और बॉडी के डिफरेंट पार्ट में जा रही है, उसको बोलेंगे हम आर्टरी। यानी ये heart से शुरू होती है और ऑर्गन पे एंड होती है। फिर जब heart से निकलती है तो बड़ी होती है ये आर्टरी। जब छोटी-छोटी बॉडी पार्ट में जब अंदर ये जाती है, छोटे-छोटे बॉडी, आपको मालूम है कितने सारे बॉडी ऑर्गन है, आइज़ है, ईयर्स है, टीथ है, लंग्स है, अंदर कितने हैं और बाहर की कितने पार्ट है अपने बॉडी में। तो हर जगह इसको जाना है arteries को ब्लड लेकर heart से, तो ये और छोटी छोटी ब्रांचेस में कन्वर्ट हो जाती है। तो जो पहली छोटी जो ब्रांच में कन्वर्ट होती है उसको आर्टरी को, उसको आर्टरी नहीं बोलते, आर्टरियल्स बोलते हैं। और फिर आर्टरियल्स और छोटे छोटे पार्ट में कन्वर्ट होकर छोटी सी ट्यूब बन जाती है, उसको बोलते हैं capillaries. तो इसका मतलब ये कैसा डिवीजन है, आर्टरी, आर्टरियल्स और capillaries. तो आर्टरी जो है ब्लड को heart से लेकर जाती है और निकलती है, heart से पूरे बॉडी के ऑर्गन में पहुंचाती है ब्लड को। They are normally carry oxygenated blood. ये आर्टरी कौन सा ब्लड लेके जाती है? आर्टरी ए से शुरू होती है और ए से आप याद रखिए अवे फ्रॉम the heart, वो वो बॉडी blood vessels जो अवे जाती है, अवे फ्रॉम the heart, दिल से आगे दूर जाती है और बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन में जाती है। और जनरली कौन सा ब्लड लेके जाती है? प्योर ब्लड, यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसमें ऑक्सीजन ज़्यादा है और बाकी वेस्ट मटेरियल कम है, सी ओ टू कम है। To the all parts of the body, सिर्फ एक आर्टरी को छोड़कर। All the arteries normally carry the oxygenated blood except one artery. कौन से वाली आर्टरी है भाई, क्यों ये उल्टा काम कर रही है? ये है pulmonary artery. Pulmonary artery oxygenated blood को नहीं ले जाती, बल्कि ये उल्टा काम करती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाती है। कहाँ से कहाँ? heart के राइट वाले पार्ट से, रा, राइट चैम्बर से, राइट वेंट्रिकल से लेकर जाती है लंग्स में। कौन से वाली artery? Pulmonary artery. Pulmonary means lungs यहाँ पर। तो ये लंग्स में क्यों ले जाती है? क्योंकि ब्लड को प्योर करना होता है। तो ये एक आर्टरी को छोड़ के बाकी जितने भी आर्टरी है सब के सब प्योर ब्लड लेके जाती है, सिर्फ पल्मोनरी आर्टरी को छोड़कर। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट थोड़ा सा एक इम्पोर्टेंट से और डिटेल देख लेते हैं <clears throat> artery की, और आपको पूरा पूरा पॉइंट ये समझ में आएगा। चलिए देखते हैं वो कौन से कौन से पॉइंट हैं। पॉइंट नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। These are usually situated deep in the body. ये बॉडी के अंदर होती है, डीप में होती है, एक्सेप्ट एक्सेप्ट अ फ्यू, कुछ को छोड़कर, जैसे रेडियल, जैसे ब्रांचियल, जैसे फेमोरल, इनको छोड़कर ये ऊपर ऊपर होती है। बाकी जो ऊपर की नसें दिख रही है ना बॉडी में आपको, जैसे ये रेडियल जो है, रेडियल कहाँ दिखेंगी? ये आर्टरी है, कहाँ दिखेंगे आपको? रिस्ट देखो, जहाँ पर आपका हाथ का जो है आपका हिस्सा है, जहाँ घड़ी आप पहनते हैं, वॉच पहनते हैं, वहाँ देखो कोई भी आपकी नर्व्स चेक करता है तो ये आर्टरी को चेक, टच कर कर ही चेक करता है। तो इसको रेडियल बोलते हैं, ब्रांचियल बोलते हैं। और ब्रांचियल जो है दूसरे साइड में है, फीमोरल जो है ये नेक, नेक वगैरह के साइड में होती है, फीमोरल हाथ की साइड में होती है, पैर की साइड में होती है। तो arteries जो है हमारे बॉडी में डियर स्टूडेंट जनरली डीप में है, अंदर अंदर की तरफ है, लेकिन कुछ को छोड़ के रेडियल, ब्रांचियल और फेमोरल का which are which are superficially located, ये जो है ऊपर ऊपर सुपरफिशियली होती है, लेकिन ज़्यादातर आर्टरी बॉडी की डेप्थ में है, अंदर है, बहुत अंदर है। Okay, T S of artery, अगर आर्टरी की स्ट्रक्चर देखें तो तीन लेयर इसमें है, बहुत ही ईजी है। आउटर लेयर को एक्सटर्ना बोलते हैं, ट्यूनिका एक्सटर्ना, मिडल लेयर को ट्यूनिका मीडिया बोलते हैं, और अंदर की लेयर, सबसे अंदर की लेयर ट्यूनिका इंटरनल बोलते हैं, इंटरना बोलते हैं उसको। तो ये तीन लेयर होती है आर्टरी में। ओके, आउटर लेयर जिसका नाम ट्यूनिका एक्सटर्ना है, वो कैसी रहती है? थिक रहती है और टफ रहती है, एकदम टफ रहती है और कोलेजन फाइबर से बनी हुई रहती है। ट्यूनिका मीडिया, ये मीडिया इन मिडल वाली लेयर कैसी है? ये स्मूथ रहती है, मजबूत मसल से बनी है और इलास्टिक फाइबर से बनी होती है, इलास्टिसिटी उसमें। अंदर की इंटरनल ट्यूनिका इंटरना कैसी रहती है? Single layer of flat compact and endo endothelial cell से बनी है। कॉम्पैक्ट सेल जो फ्लैट है, चपटे चपटे है, उनसे बनी है, सराउंडेड द ल्यूमन, जिसके अंदर जो, जो ल्यूमन को सराउंड करती है, यानी जो बीच का होल है उसको सराउंड करती है। चलिए मैं आपको ज़रा डायग्राम बता देता हूँ arteries की, अभी आपको पूरा समझ में आ जाएगा। ये देखिए, ये है आर्टरी, साइड में वेन भी है और नीचे तीसरी टाइप भी है उसकी। तो आर्टरी को मैं समझाता हूँ आपको। आर्टरी में है तीन लेयर। कौन सी कौन सी लेयर है भाई? चलिए देखिए, ये है आउटर लेयर, पिंक कलर में जो दिख रही है। इधर मत देखो क्योंकि ये वेन्स है, ये इसको मैं बाद में समझाता हूँ। आर्टरी की सबसे आउटर लेयर का नाम है ट्यूनिका एक्सटर्ना। उसके बाद बीच की जो लेयर दिख रही है, ये वाली, ये वाली जो लेयर दिख रही है वाइट वाइट कलर में, इसका नाम है ट्यूनिका मीडिया। फिर उसके नीचे एक और लेयर है, ये देखिए रेड रेड कलर में दिख रही है, इसका नाम है ट्यूनिका इंटरना। ये हम आर्टरी की स्ट्रक्चर देख रहे हैं और बीच का जो होल है उसको बोलते हैं ल्यूमन। अब बचा क्या, स्ट्रक्चर में कुछ भी नहीं है, बीच में एक होल है, उसके ऊपर पहली लेयर ट्यूनिका इंटरना, बीच की लेयर जो ट्यूनिका मीडिया, सबसे आउटर लेयर ट्यूनिका एक्सटर्ना। हो गया, आर्टरी की डायग्राम खत्म हो गई। अब ऐसे ही हम देखते हैं ज़रा वेंस की डायग्राम। वेंस की डायग्राम अगर देखें तो थोड़ा सा डिफरेंस है वेंस की डायग्राम में। क्या डिफरेंस है, आपको डिफरेंस यहीं पर दिख रहा होगा। डिफरेंस मैं बता देता हूँ आपको कि इसकी जो आउटर लेयर है वो थिन है, मिडल लेयर सबसे ज़्यादा थिन है, इनर लेयर भी थिन नीचे, यानी आर्टरी की थिक है, इसकी थिन है, पतली है। दोनों की वजह से क्या हुआ, इसका ल्यूमन आप देखिए और इसका ल्यूमन आप देखिए, दोनों के ल्यूमन में एक बड़ा डिफरेंस आपको दिख रहा होगा। वेंस के ल्यूमन बड़ा है, इसका मतलब वेंस में ज़्यादा ब्लड जाता है और इसमें कम ब्लड आता है, इसमें कम ब्लड जाता है, इसमें कम ब्लड, इसमें ज़्यादा ब्लड आता है। क्यों? क्योंकि इसका ल्यूमन जो है बहुत बड़ा है वेंस का, इसका ल्यूमन छोटा है। क्यों ऐसा, इसका बड़ा इसका छोटा क्यों? ल्यूमन वेन का बड़ा है क्योंकि इसकी दीवार है, इसकी जो तीन लेयर है वो बहुत पतली पतली है और इसकी बहुत जाड़ी जाड़ी है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। नीचे दिया हुआ है capillaries, कैपिलरी से छोटी छोटी blood vessels जो इनकी ही ब्रांच है, उसमें <clears throat> देखिए आपको यहाँ देखने को मिलेगा ट्यूनिका इंटरना आपको दिख रहा है, एकदम ही बारीक है और बीच में है ये ल्यूमन, छोटी सी स्ट्रक्चर है। और यहाँ पर एक वाइट कलर का जो पार्ट दिख रहा है, यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है, क्या होता है मैं अभी आपको बताता हूँ। तो ये डायग्राम हमने इंटरना आर्टरी वेंस और capillaries की देखी। चलिए थोड़ा सा डिटेल में हम जाते हैं और देखते हैं वेंस की डायग्राम, वेंस की डिटेल। तो वेंस, जैसे मैंने आर्टरी आपको बता दिया, आर्टरी बॉडी की ऐसी वेसल्स है जो प्योर ब्लड को लेकर जाती है। अब वेंस की डिटेल देखते हैं। वेंस आर थिन वॉल्ड, इनकी पहली तो सबसे बड़ा पॉइंट क्या है, इनकी वॉल बहुत पतली है, मैंने अभी डायग्रामेटिकली बनाया। एंड सुपरफिशियली Superficial vessels which carry the blood from the organs towards the heart. और ये सुपरफिशियल है, बॉडी में ऊपर ऊपर की तरफ है, और किधर से किधर की तरफ जाती है, ऑर्गन से शुरू होती है और heart पे एंड होती है, यानी उल्टा है, बिल्कुल आर्टरी के उल्टा। उसके बाद कुछ और पॉइंट देख लेते हैं। पॉइंट में नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, the capillaries around various organs joins to form the veins. अब बहुत सारी capillaries जो है आपस में एक दूसरे से जॉइन होती है और एक बड़े वाली ट्यूब बन जाती है, उसको बोलते हैं हम वेन। यानी वेन कैसे बनती है, कैपिलरी से बनती है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, except for the pulmonary veins. Pulmonary veins को छोड़कर बाकी जितने भी बॉडी के वेन्स है वो सब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लाते हैं heart के अंदर, blood towards the heart. Pulmonary veins को छोड़कर क्यों? क्योंकि जैसे हमने आर्टरी में देखा था, पल्मोनरी आर्टरी उल्टा काम करती है, ऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाती है दिल से लंग्स में प्योर होने के लिए। ऐसी लंग्स से दिल में heart में लाने के लिए कोई आर्टरी नहीं है, इसलिए ये काम पल्मोनरी वेंस को करना पड़ता है। इसलिए पल्मोनरी वेंस वहाँ से प्योर ब्लड को, लंग्स में जो प्योरीफिकेशन हो गया ब्लड, ब्लड को, प्योर ब्लड को लेकर आती है ये पल्मोनरी वेंस, और heart में लेफ्ट साइड में लाकर छोड़ देती है। लेकिन बाकी बॉडी के जितने भी वेंस हैं सब के सब डीऑक्सीजनेटेड यानी इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है। ओके डियर स्टूडेंट्स, एक और पॉइंट देख लेते हैं, पोर्टल वेन्स। अब portal vein, for example hepatic portal vein differs from the other normal veins. Portal vein थोड़ा सा नॉर्मल वेन्स के मुकाबले में डिफरेंट क्यों है? Because in that it start as a capillaries from the one organ and capillaries in some intermediate organs too. क्योंकि ये एक ऑर्गन से जब स्टार्ट होती है तब कैपिलरी रहती है, लेकिन उसको बीच में जो ऑर्गन मिलते हैं तब भी वो कैपिलरी ही रहती है। जैसे कि लीवर है, before taking the blood towards the heart, liver में से ब्लड heart में ले जाने से पहले ये capillaries ही रहती है। तो ये कुछ पॉइंट है वेंस के और arteries के जो आपको I hope समझ में आ गए होंगे। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट में ये जो मैंने अभी आपको समझाया यही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था, capillaries का वो वाइट वाला पॉइंट याद रखिए। इसके बाद ये आर्टरी वेंस के जो है ये तीन पॉइंट थे, मैंने पहले बता दिया। इसकी भी तीन लेयर है, ट्यूनिका एक्सटर्ना जो थिन है, ट्यूनिका मीडिया ये भी थिन है, ट्यूनिका इंटरना ये भी थिन है, सब के सब थिन है। इसमें at intervals valves at a regular intervals can be seen. ये सबसे ख़ास बात हमने वेंस की देखी, वेंस में थोड़ी थोड़ी दूरी पर वॉल्व है, वॉल्व, जबकि आर्टरी में कोई वॉल्व नहीं है। Blood flow with the flow pressure and valves prevent the back flow of the blood. तो इसमें वॉल्व है और वॉल्व के कारण आर्टरी वेंस में जो ब्लड कैरी होता है वो वापस नहीं जाता, बैक फ्लो उसका रोक दिया जाता है क्योंकि इसके अंदर वॉल्व है। आर्टरी में वॉल्व नहीं है क्योंकि वॉल्व की कोई ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि आर्टरी कौन सा ब्लड कैरी करती है, ऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी नहीं करती। चलिए अब देखते हैं थर्ड टाइप capillaries. Capillaries देखते हैं, these are network of the minute blood vessels. छोटी छोटी blood vessels का ये नेटवर्क है, यानी ये बहुत ही छोटी vessels है। These are thin walled, ये भी थिन वॉल्ड है, and having a single layer of a flat squamous epithelial Tissue residing at the basement membrane. ये स्क्वैमस एपिथेलियम टिश्यू फ्लैट जाए जो चपटे चपटे होते हैं उससे बने होते हैं and they are mainly involve in the exchange of the material. ये मटेरियल एक्सचेंज करने के काम में आते हैं। And wall of capillaries is formed of a single layer of the squamous और स्ट्रेचेबल ये होते हैं, ब्लड फ्लो करते हैं थ्रू द capillaries. ये हाई प्रेशर इसमें होता है क्योंकि जाहिर सी बात है छोटी सी ट्यूब है, छोटा सा ल्यूमन है, तो इसलिए ब्लड बहुत फास्ट जाएगा, कम जाएगा लेकिन फास्ट जाएगा। ऐसी आर्टरी में भी ब्लड जाता है, फास्ट जाता है, लेकिन वेंस का ल्यूमन बहुत बड़ा है इसलिए ब्लड ज़्यादा जाता है, लेकिन ब्लड प्रेशर उसमें कम रहता है। इसलिए ब्लड प्रेशर चेक करने के टाइम पर अपन arteries का ब्लड प्रेशर जनरली चेक करते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, एक और पॉइंट देख लेते हैं। एक और पॉइंट capillaries के बारे में जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है जो मैं आपके सामने अभी रख रहा हूँ। पॉइंट ये है कि the walls of capillaries bear the small endothelial pores. उसमें छोटे छोटे एक सुराख है, पोर्स है, स्मॉल एंडोथेलियल पोर्स जिसको फेनेस्ट्री बोलते हैं, थ्रू विच वो फेनेस्ट्री का छोटे छोटे होल का क्या काम है, blood vessels जैसे WBC can escape by the process diapedesis. तो उसमें से जो है डब्ल्यूबीसी जो मूवेबल ब्लड सेल्स है जो एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं capillaries में से, वो जो छोटे छोटे होल जो दिख रहे हैं ना जिसको फेनेस्ट्री बोलते हैं, उसी में से ब्लड capillaries में से वो बाहर की तरफ जाते हैं डायपेडेसिस प्रोसेस के थ्रू, यानी मूवमेंट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो ये थी blood vessels और उसकी डिटेल। चलिए अब देखते हैं एक और पॉइंट, pulse. Pulse काय को बोलते हैं, इसकी पूरी डिटेल आपको मैं समझाता हूँ। चलिए डियर स्टूडेंट देखते हैं pulse किसे कहते हैं। Pulse, it is a series of pressure wave that travels through the arteries due to the ventricular systole. Dear students, ये टॉपिक आपको समझा के देगा कि pulse किसको बोलते हैं। Pulse को समझने के लिए आपको ये बात समझना पड़ेगा कि जब हमारे बॉडी में प्रेशर वेव यानी जब ब्लड बहता है, एक फ्लो होता है, तो उस टाइम पर एक प्रेशर पड़ता है काय पर, blood vessels पर। तो वो जो प्रेशर वेव है, जब वो एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक कंसिस्टेंटली जब वो प्रेशर की वेव एक के बाद एक आती है और ट्रैवल करती है arteries में, थ्रू the arteries, arteries के थ्रू, काय की वजह से, क्योंकि वेंट्रिक वेंट्रिकल जो है, heart का वेंट्रिकल वाला पार्ट है वो सिस्टॉल हो रहा है या बार बार वो सुकड़ रहा है, तो उसकी वजह से जो झटके से arteries में जो ब्लड बहता है और उसके कारण जो उसकी वॉल्स पर जो प्रेशर की वेव बनती है, वो बार वेव की सीरीज़ जो बार बार आती है उसको ही pulse बोलते हैं, जिसको हम बहुत सारे जो डॉक्टर लोग हैं उसको pulse को चेक करते हैं। आपको समझ में आ गया होगा वो क्या है। वो क्या है मालूम है? सीरीज ऑफ प्रेशर वेव। काय में देखते हैं वो? Arteries में देखते हैं। क्यों देखते हैं? क्योंकि उससे हमारे heart beat का पता चलता है। और कैसे पता चलता है, उसका रीज़न क्या है, क्योंकि arteries जो है वो arteries उसमें से ब्लड arteries के अंदर वो प्रेशर की वेव एक के बाद एक के बाद एक उसकी सीरीज़ बन रही है। और क्यों बन रही है, क्योंकि वेंट्रिकल जो है, दिल का वेंट्रिकल वाला पार्ट जो है वो सिस्टॉल हो गया। अब मालूम है आपको कितना बड़ा पार्ट वो है, वो सिस्टॉल होगा तो जाहिर सी बात है एक वेव तैयार होगी ब्लड प्रेशर की, और उस वेव को ही बार बार जो एक के बाद एक आती है उसको देखकर हम जो अंदाज़ा लगाते हैं वही वो pulse है। Okay, it is the strongest in arteries closer to the heart. जो heart, वो वाली आर्टरी जो दिल के एकदम क्लोज में है, करीब में है, वहाँ पर ये pulse rate बहुत फास्ट पता चलती है। एंड ग्रेजुअली बिकम वीक, और धीरे धीरे वो जो है एक वीक बन जाती है, कमज़ोर होती जाती है in the arteries away from the heart, जैसे जैसे दिल से दूर वाली आर्टरी जो होती है। तो यानी heart के पास वाली आर्टरी में ये बहुत ज़्यादा दिखेंगी pulse rate आपको, और दूर दूर वाली जो बॉडी में जैसे हाथ में हो गया, पैर में हो गया, ये बहुत कम दिखेगी। So it can be felt easily in the superficial arteries like a radial artery in the wrist region. Wrist में जो है अपना जो रिस्ट वाला पार्ट है, वो रिस्ट वाले पार्ट में अक्सर आपने देखा होगा डॉक्टर लोग जो है रेडियल आर्टरी को टच करके वहाँ पर जो सुपरफिशियली आप दूर से ही ऊपर से ही दिखती है, क्योंकि वो सुपरफिशियली लोकेटेड आर्टरी से रेडियल आर्टरी उसका नाम है, तो उस पर बार बार उसको टच करके जो है pulse rate निकालते हैं और उससे हमारे दिल के फंक्शन करने का जो है रेट निकालते हैं। इसी तरह नेक के रीजन में भी जो है कैरोटिड आर्टरी है, उसको भी टच करके ये पता लगाया जा सकता है। The pulse can be felt at a particular point on the body. हर एक डिफरेंट पॉइंट पर जो है अपने बॉडी में pulse rate को फेस जो है हम फील कर सकते हैं, वो मैं अभी नेक्स्ट डायग्राम में बताऊंगा आपको। All locations where the pulse can be felt, वो एक डायग्राम है उसमें मैं बताता हूँ अभी आपको। Pulse rate is equal to the heart rate, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने देखा। Pulse rate यानी heart rate, pulse rate heart rate के इक्वल है, यानी heart rate बोले तो एक मिनट में 72 टाइम, इसका मतलब pulse rate भी एक मिनट में 72 टाइम होना चाहिए। Pulse rate higher than the above, higher than the normal uh, and above 100 beats per minute, it is called tachycardia. तो टैकीकार्डिया एक बीमारी का नाम है जिसमें pulse rate 100 से ज़्यादा बार, एक मिनट में 100 से ज़्यादा बार होता है, जबकि बहत्तर सेवेंटी टू टाइम्स ही होना चाहिए। लेकिन अगर हंड्रेड से ऊपर चला गया समझ लो टैकीकार्डिया बीमारी हो गई है पेशेंट को। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अगर ये 60 से बिलो चले रेट तो समझ लो ब्रैक ब्रेडिकार्डिया हो गया, ये वाली बीमारी हो गई है, ब्रेडिकार्डिया नाम की बीमारी हो गई। 100 से ऊपर चले गया तो टैकीकार्डिया, और 60 के नीचे चले गया अगर pulse rate यानी heart beat तो समझो ब्रेडिकार्डिया हो गया। अपने बॉडी में कहाँ कहाँ कौन से कौन से पार्ट है जहाँ पर अपन pulse rate फील कर सकते हैं। तो ये देखिए ये वो ये वो पार्ट है जहाँ पर pulse रेट फील कर सकते हैं। फेशियल रीजन में, चेहरे के एरिया में भी आप फेस कर सकते हैं। टेम्पोरल रीजन में यानी पेशानी वाले हेड वाले रीजन में भी कर सकते हैं। नेक में कैरोटिड आर्टरी है वहाँ चेक कर सकते हैं। शोल्डर में ब्रांचियल आर्टरी है आर्टरी है वहाँ कर सकते हैं। रिस्ट में जो सबसे ज़्यादा चेक की जाती है रेडियल आर्टरी है। थाइस के रीजन में फीमोरल आर्टरी है और पैर के रीजन में डॉर्सल डॉर्सलिस पेडिस करके है और नी के रीजन में पॉप्लिटियल arteries है वहाँ पर चेक कर सकते हैं। और अपने जो फिंगर है पैर की टीबिया और फिबुला जहाँ पर बोन होती है वहाँ पोस्टीरियर टीबियल करके आर्टरी है वहाँ पर भी इसको फील किया जा सकता है। तो ये कोई ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं, इसमें दो तीन पॉइंट भी आपने याद रख लिया तो बहुत कुछ याद।